फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। आज के वीडियो में आप जानेंगे जिन साथियों की मानव संपदा आईडी बन गई है और उन्हें अपना पासवर्ड नहीं पता है और उन्हें अपनी डीटेल्स जाननी है तो किस तरह से आप बिना पासवर्ड या बिना लॉगिन किए हुए अपनी आईडी की डिटेल जान सकते हैं। आपका नेम क्या है, फादर नेम क्या है, आपका पोस्टिंग एड्रेस क्या है, परमानेंट एड्रेस क्या है, आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स, ये सारी डीटेल्स आप चेक कर सकते हैं। अगर गलत है तो उसमें करेक्शन भी अपने संबंधित ब्लॉक या बीआरसी से करा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना गूगल का क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उसमें थ्री डॉट्स पर जाकर आपको डेस्कटॉप साइट लगा लेनी है, जिससे आपको सारे ऑप्शंस क्लियर विजुअल हो जाएंगे। सर्च बार में आपको टाइप करना है मानव संपदा। देखेंगे यहाँ पर पहला ही लिंक आ रहा है Manav Sampada E H R M S U P S D C G O V dot in. इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर E H R M S login आ रहा है। आपको अपनी आईडी का पासवर्ड नहीं पता है तो आप लॉगिन नहीं कर सकते हैं। बिना लॉगिन किए आप कैसे जानेंगे? नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर देखेंगे पब्लिक विंडो में आ रहा है FactSheetP2। यही FactSheetP2 है जिसमें आपको अपनी सारी डिटेल मिल जाएगी। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखेंगे यहाँ पर आ जाती है सर्च FactSheetP2। ठीक है, यहाँ पर आपको अपना डिपार्टमेंट सेलेक्ट कर लेना है, ऑर्गेनाइजेशन सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको अपना E H R M S code यानी मानव संपदा की जो आईडी है वो भर देनी है। फिर व्यू रिपोर्ट पर क्लिक कर देना है। चलिए, जैसे आपका जो डिपार्टमेंट है बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट है, उसके बाद organisation directorate of basic education, उसके बाद आप अपनी यहाँ पर मानव संपदा आईडी भर दीजिए। ये डिटेल भर लेने के बाद व्यू रिपोर्ट पर आप क्लिक करेंगे। व्यू रिपोर्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए ये खुलकर आ जाएगी FactSheetP2। इस तरह से आपके सामने सारी डिटेल अवेलेबल हो जाएगी। यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट, रिपोर्टिंग ऑफिस और पोस्टिंग ऑफिस, आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल और आपका पोस्टिंग डिटेल, आपका एड्रेस, परमानेंट एड्रेस। ठीक है, अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आपका डेटा इनकरेक्ट है, तो आप अपने संबंधित बीआरसी से जाकर एप्लीकेशन देकर करेक्शन में जो डाटा करेक्ट होना है वो लिखकर जमा कर सकते हैं। आपका डाटा करेक्ट कर दिया जाएगा। आप FactSheetP2 Download कैसे करेंगे? कॉर्नर में यहाँ पर देखेंगे प्रिंटर का साइन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से आपके सामने ये सेव पीडीएफ में फॉर्मेट में आ जाएगा। ये राउंड आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करने के बाद यहाँ सेव ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ये आपके फ़ोन मेमोरी में सेव हो जाएगी। तो ये थी FactSheetP2 देखने की पूरी प्रोसेस। आपको वीडियो कैसा लगा, जानकारी समझ में आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। कोई प्रॉब्लम आ रही है तो हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर से जुड़िएगा या Telegram Group से जुड़िएगा, वहाँ पर अपनी प्रॉब्लम रख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक यू।